वेलकम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? Short short revision session of strength of material में आप लोगों का स्वागत है। तो आज जो चैप्टर हम लोग रिवाइज करने वाले हैं वो है हमारा Pure Bending। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर आता है Pure Bending। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है बच्चों ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन अच्छी बात यह है कि इसमें कंसेप्ट बहुत ज़्यादा नहीं है। जब तक आप कोई सब्जेक्टिव प्रॉब्लम पे नहीं आ रहे हैं तब तक आपको बहुत ज़्यादा कोई प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपको सीधा-सीधा एक इक्वेशन, एक फॉर्मूला, उसी इक्वेशन को बहुत अच्छे से समझना है और वहीं से आपका जो काम है वो पूरा हो जाता है। सिर्फ आपको ये समझना है कि इस इक्वेशन को कैसे हमें यूटिलाइज करना होता है, इसमें हर चीज़ का मतलब क्या है, वो आप करेक्टली समझ जाते हैं तो कोई भी इशू नहीं आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सिंपल समझना। देखिए, जब मैं बात करता हूँ Pure Bending की, तो Pure Bending मतलब होता है कोई ऐसी सिचुएशन बीम में, जैसे कि हम लोग कई एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि बीम में कोई एक ऐसी सिचुएशन जहां पे जो है सिर्फ और सिर्फ बीम में बेंडिंग हो रही हो, लाइक दिस। तो हमेशा की तरह यही एग्जाम्पल हम लोग बनाते हैं। जैसे अगर इस एग्जाम्पल का मैं एस एफ डी ड्रॉ करता हूं, एस एफ डी ड्रॉ करता हूं तो एस एफ डी में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या होगा, एक पॉइंट लोड, अगर मैं इसे डब्लू बोल रहा हूँ, इसे डब्लू बोल रहा हूँ, तो ऑब्वियसली बात है रिएक्शन भी डब्लू डब्लू ही होगी, है ना। तो ये डब्लू है लोड, तो यहाँ पे अगर मैं बोलूँ ये डब्लू हुआ, यहाँ तक डब्लू चलेगा, उसके बाद माइनस डब्लू, फिर ये ज़ीरो हो जाएगा, उसके बाद ये ज़ीरो चलेगा, फिर प्लस का डब्लू, ये प्लस हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे ज्वाइन हो जाएगा। तो इस तरह से इसका एस एफ डी बना। और अगर मैं इसकी बी एम डी की बात करूँ तो हमें पता है इसका बी एम डी किस तरह बना, कुछ ऐसा, कुछ ऐसा, कुछ इस तरह इसका बी एम डी बना। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं साफ कि ये हिस्सा जो है जहाँ पे बेंडिंग मोमेंट तो है लेकिन शेयर फोर्स ज़ीरो है, है ना। इस हिस्से में शेयर फोर्स ज़ीरो है और बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम हमें दिखाई दे रहा है। तो यही हिस्सा कहलाता है अंडर Pure Bending। तो बहुत बार पेपरों में अलग-अलग तरीके से पूछा गया है। तो ये हिस्सा जो बीम का है वो होगा अंडर Pure Bending। इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या हो रही है, बेंडिंग हो रही है, बिकॉज शेयर फोर्स यहाँ पे ज़ीरो है। तो इस तरह की सिचुएशंस जितनी भी है हमारी, जहां पे हम Pure Bending इक्वेशंस को अप्लाई कर सकते हैं, वो हमारी इक्वेशंस क्या रहती है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले सिंपली समझना है what is the Pure Bending equation, Pure Bending equation, फिर उसके बाद उसका एप्लीकेशन देखेंगे। तो Pure Bending इक्वेशन आप सभी लोग जानते हैं, that is M by I is equals to sigma B by Y is equals to E by R. This is called Pure Bending equation, जिसमें आप सभी को पता है कि M होता है हमारा बेंडिंग मोमेंट, Bending moment, ठीक है ना। अब याद रखिएगा बेंडिंग मोमेंट या मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस इसे बोले हम कि कोई भी बीम है उसका कोई भी क्रॉस सेक्शन हो सकता है, आइदर रेक्टेंगुलर या कोई और भी क्रॉस सेक्शन हो सकता है। तो आपको ये सिंपल सी चीज समझनी होगी कि कोई भी बीम अगर होती है, बेंडिंग मोमेंट कितना लगेगा ये हम कैसे पता लगाएंगे, ये पता लगाएंगे उस पर सपोर्ट कैसा है, उस पर लोड कैसा है, है ना। तो टाइप ऑफ लोड कैसा है उसके हिसाब से सपोर्ट कैसा है, टाइप ऑफ सपोर्ट क्या है। मतलब एक तरह से जो S F D B M D की कंडीशन है उसको हम पहले जान जाएं कि बीम किस तरह का है, उसके हिसाब से ही हम बेंडिंग मोमेंट की कैलकुलेशन को कर पाते हैं। वो वैसा ही है जैसा मैंने आपको पूरा चार्ट बताया है मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेट करने का, वैसा ही है। क्लियर है। और बच्चों एक चीज और आप याद रखिएगा, कोई भी वीडियोस मेरे आते हैं, ठीक है ना, उसमें आप उसके डिस्क्रिप्शन को, जैसे मान लो वीडियोस के एक दो दिन हो जाते हैं तो कई बार ऐसा होता है कोई छोटी मोटी मिस्टेक कई बार ध्यान चलते चलते है, लेकिन कुछ ना कुछ छोटा मोटा मिस्टेक कभी हो जाता है, तो इसीलिए उस मिस्टेक को छुपाना नहीं है, इसलिए मैं उसे प्रॉपर डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर कर देता हूं। तो जब भी किसी वीडियोस को आप देखते हैं, पुराने किसी वीडियोस को भी, तो ये मेरी तरफ से एक इन्फॉर्मेशन है कि पहले उसका डिस्क्रिप्शन जरूर देखें, ताकि आप वीडियो को देख के कई बार किसी जो छोटी मोटी गलती है, जैसे अभी SOM में एक दो वीडियो में गलती है, जैसे एक रिलेशन मैंने आपको बताया था E is equal to three K minus two C वाला, ठीक है ना, six K plus two C, तो याद रखिए यहाँ पे गलती से ई लिख दिया था, that is relation of mu, तो ये भी मैंने डिस्क्रिप्शन में करेक्ट करा दिया है, वो आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन को, ठीक है। ऐसा ही एक सिंपल सा रिलेशन आप लोगों को याद होगा कि मैंने ओवरहैंग बीम में एक रिलेशन, अ, जब चार्ट बनाया था तो चार्ट में इलेवेंथ केस है, उस इलेवेंथ केस में एक मैंने ऐसा केस बनाया था जिसका मैंने S F D B M D कुछ इस तरह का बनाया था, है ना, इस तरह का S F D B M D बना के आप लोगों को दिया था, ठीक है, कुछ ऐसा। तो उसमें भी काफ़ी बच्चों को प्रॉब्लम थी, तो तब मेरा ध्यान गया कि गलती कहाँ हुई है। गलती ये हुई है कि मैंने यूडीएल पूरे में दिखा दिया, वो यूडीएल सिर्फ इतने हिस्से में था बच्चों, सिर्फ इतने हिस्से में था, तब जाके इस पोर्शन में भी क्या था, ये प्योर बेंडिंग वाला पोर्शन था, है ना, ये वाला पोर्शन भी इसमें प्योर बेंडिंग था, तो गलती से पूरे में हो गया। तो इस तरह का करेक्शन जो है वो जरूर आप करेक्ट करें साथ साथ, ठीक है ना। तो इसलिए ही चैनल में साथ साथ जुड़े रहने का मतलब है कि अगर कोई मिस्टेक हो भी जाती है तो वो मिस्टेक चलती नहीं रहेगी, क्योंकि या तो पूरा वीडियो हटाना पड़े, तो वीडियो हटाने से अच्छा है कि हम उसको डिस्क्रिप्शन से करेक्ट कर लें, आप लोगों को तो करेक्ट इन्फॉर्मेशन किसी तरह से पहुंच जाए। क्लियर है? तो ये बेसिक सी बात मैंने यहाँ पे बोली। तो यहाँ पे मैं ऐसे कह रहा हूँ कि एम क्या है, बेंडिंग मोमेंट, वो हमें कैसे पता चलेगा, हमारे S F D B M D के केसेस से ही पता चलेगा कौन सा केस है, उसके हिसाब से बेंडिंग मोमेंट कैसा है, किसी और कौन से पॉइंट पे बेंडिंग मोमेंट बोल रहा है, सपोर्ट पे निकालने को बोल रहा है तो सपोर्ट की वैल्यू पुट करेंगे, फ्री एंड पे होगा तो फ्री एंड पर, मैक्सिमम बोलेगा तो मैक्सिमम पुट करेंगे, जनरली मैक्सिमम ही लिया जाता है, ठीक है, इसीलिए मैक्सिमम के मेन मेन केस आपको सब करा दिए हैं, ठीक है। आई क्या है, आई है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। लेकिन अबाउट विच, अबाउट याद रखें, अबाउट किसके अबाउट होना चाहिए, तो जनरली ये क्रॉस सेक्शनल एरिया अगर होता है तो इसके सेंटर से पास होती है, इसके सेंट्रॉइड से पास होती है न्यूट्रल प्लेन, तो इसके सेंटर से न्यूट्रल प्लेन पास होती है, तो दैट न्यूट्रल एक्सिस, इस न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट ही हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया लेते हैं। तो that is the moment of inertia about the neutral axis, about the neutral axis. तो इस न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया को लेके चलते हैं। तो जिस तरह का क्रॉस सेक्शन होगा उस तरह का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा। ये भी डिफरेंट डिफरेंट आप लोग देख सकते हो, अलग अलग उसके हिसाब से, रेक्टेंगल के हिसाब से मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है, ट्रायंगल के हिसाब से क्या है, सर्कुलर बॉडी के हिसाब से क्या है, है ना। तो जैसा क्रॉस सेक्शन एरिया वैसा आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया पुट कर देंगे। सिग्मा बी जो है वो है हमारा बेंडिंग स्ट्रेस, ठीक है ना, बेंडिंग की वजह से जो इनडायरेक्ट स्ट्रेस जनरेट हो रहा है that is sigma B. Y क्या है, Y is the distance from the neutral axis, Y is the distance from neutral axis. देखिए जो न्यूट्रल एक्सिस के बीम के सेंटर से पास हो रही होगी, तो मान लीजिए बीम है जिसकी डेप्थ मान लीजिए डी है, अगर इसकी डेप्थ डी है तो फिर अगर मैं बोल रहा हूं कि स्ट्रेस कैलकुलेशन करनी है मुझे न्यूट्रल एक्सिस, ये न्यूट्रल एक्सिस है, न्यूट्रल एक्सिस से है ना, ये न्यूट्रल प्लेन पे पूरी न्यूट्रल एक्सिस ऐसे देखो या ऐसे देखो, तो ऐसे देख रहे हैं तो बीम से मैं कितना ऊपर न्यूट्रल एक्सिस से स्ट्रेस निकालना चाह रहा हूँ या कितना नीचे, तो ये डिपेंड करेगा कि आपको ऊपर कितना चलना है नीचे कितना चलना है। तो मतलब कहाँ पे आप स्ट्रेस निकालना चाह रहे हो वहां तक का डिस्टेंस लेंगे। अगर आप मैक्सिमम निकालना चाह रहे हो तो उस हिसाब से चलोगे, अभी मैं सब बताऊंगा ये है ना कितना चलना है। तो सिंपली तो ये समझ लो कि यहां से इस सेंट्रल एक्सिस से, इस न्यूट्रल एक्सिस से कितना ऊपर आपको पॉइंट लेना है स्ट्रेस का, वो सब आपके डिपेंड करेगा कि आप लेना क्या चाहते हो, तो उसके हिसाब से आप वाई की वैल्यू पुट कर दोगे, है ना। ये सिंपल सा फंडा है, ठीक। और E is the modulus of elasticity, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, तो मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी तो आपको कोई लेना देना नहीं है, वो तो आपको दिया रहेगा। ऐसे ही सेम आर भी आपको दिया रहेगा, आर में भी कंफ्यूज मत होना, कहीं सर्कुलर शाफ्ट दे दिया और आपने आर यहाँ पुट कर दिया, याद रखिए ये आर रेडियस नहीं है, जैसे शाफ्ट वाली इक्वेशन में होता है, ये रेडियस नहीं है, ये radius of curvature of beam है, ठीक है ना, ये radius of curvature of beam है, ये क्रॉस सेक्शनल रेडियस नहीं है। ये, ये है कि बीम जब बेंड होता है तो इस तरह का जो रेडियस ऑफ कर्वेचर अपने सेंटर के अबाउट बनाता है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर है ये, ठीक है ना, जो कर्व फॉर्म करता है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर है। तो ये याद रखिए, गलती से भी आर को क्रॉस सेक्शनल रेडियस मत पुट कर लीजिएगा, ठीक है। ये तो मैंने सिंपल बताया कि ये, ये इन सब चीजों का मतलब क्या होता है। तो एक तो इक्वेशन आपको ध्यान रखनी है, दूसरा अब इंपॉर्टेंट है इस वाई की चीजों को समझना कि वाई कितना लेना चाहिए, क्या लेना चाहिए। तो अब देखिए, अब इस इक्वेशन को हम कहीं पर भी यूज करते हैं एक बेसिक सी बात आपको समझनी होगी। अगर हमारे पास कल के दिन, मैं एग्जांपल के थ्रू समझा रहा हूं, कोई रेक्टेंगुलर बीम है, मान लीजिए हमारे पास कल के दिन कोई रेक्टेंगुलर बीम है जिसका सामने से क्रॉस सेक्शन जो है वो कुछ ऐसा है, तो क्रॉस सेक्शन ऐसा रेक्टेंगुलर है जिसमें ये मान लीजिए बी है विड्थ और डेप्थ मान लीजिए डी है, ठीक है, और ये इसकी न्यूट्रल एक्सिस है कुछ इस तरह से। ये सामने वाला क्रॉस सेक्शन है, ये साइड व्यू है, ठीक है। तो अब यहां पे अब आप देखें, अगर मैं आपको बोल रहा हूं calculate strength, bending strength, bending strength calculate करिए, तो मतलब मुझे सिग्मा बी जो है वो मैक्सिमम चाहिए होगा। तो अब आपको याद रखना है कि M by I is equal to sigma B by Y. Generally इस रिलेशन का ही सबसे ज्यादा यूज होता है। तो सिग्मा बी अगर हमें निकालना है तो एम वाई बाय आई हम लोग लिखेंगे, ठीक है। तो सिग्मा बी अगर मैक्सिमम पुट करना है तो ये याद रखना है कि एम भी मैक्सिमम होगा, ठीक है ना, एम वाई अपॉन आई में एम भी मैक्सिमम होना चाहिए तब और वाई भी मैक्सिमम होना चाहिए तब, ये चीज आपको ध्यान रखनी है अगर ये मैक्सिमम रखना है तो। तो मतलब इसका मतलब ये है कि अगर मैं बोल रहा हूं कि एम मैक्सिमम वाई मैक्सिमम, इसका मतलब ये है कि अगर मैं बोल रहा हूं सेंटर पे हूं मैं कहीं और सेंटर से मुझे मैक्सिमम चलना है ऊपर, तो मैक्सिमम कितना जा सकता हूं। तो अगर देखिए, अगर बॉडी सिमेट्रिक है, in symmetric body, symmetric body में न्यूट्रल एक्सिस बीचों बीच होगी, तो ऐसे में आप y ऊपर भी चलें तो उतना ही होगा और नीचे भी चले तो उतना ही होगा। ऐसे में y जो है दोनों तरफ ही मैक्सिमम होगा। लेकिन है ना, ऐसे में आप ऊपर चलें या नीचे चलें न्यूट्रल एक्सिस से कोई फर्क नहीं पड़ता, बराबर डिस्टेंस होगा। क्योंकि जब सिमेट्रिक बॉडी होगी तो बीचों बीच से काटोगे, बीचों बीच से देखोगे तो ऊपर चलो या नीचे चलो बराबर दूरी तो है। लेकिन कहां तक की बराबर दूरी, इसको बोलते हैं हम लोग टॉप फाइबर। टॉप फाइबर मतलब सबसे ऊपर का हिस्सा, टॉप प्लेन। ये होता है बॉटम फाइबर, ठीक है ना। तो न्यूट्रल एक्सिस से आप टॉप फाइबर की तरफ चलो तो भी बराबर दूरी है, बॉटम फाइबर की तरफ बराबर दूरी है। कब? जब सिमेट्रिक बॉडी है, है ना। लेकिन अगर बॉडी एसिमेट्रिक है, like in case of in asymmetric body, ये समझिएगा जो मैं चीजें मैं बता रहा हूं यही न्यूमेरिकल में गड़बड़ करती हैं। अगर बॉडी क्रॉस सेक्शन एरिया कुछ ऐसे है ट्रायंगुलर, ठीक है ना, दिख तो प्रॉपर रहा है ना, थोड़ा सा इधर कर देता हूं मैं और, ठीक है। अगर जो है ठीक है, अगर बॉडी जो है वो ट्रायंगुलर है, मान लीजिए एसिमेट्रिक बॉडी है, कुछ इस तरह की ट्रायंगुलर बॉडी है, अगर क्रॉस सेक्शन कुछ ऐसे है तो क्रॉस सेक्शन ऐसे है तो इसका ट्रायंगल का सेंट्रोइड कहाँ होता है, कहीं यहाँ होता है ट्रायंगल का सेंट्रोइड, तो न्यूट्रल एक्सिस तो यहाँ से पास हो रही होगी ना, न्यूट्रल एक्सिस जो होगी वो तो कुछ यहाँ से पास हो रही होगी। तो ऐसे में आप, ये है टॉप फाइबर और ये होगा बॉटम फाइबर। तो अब अगर मैं बोलता हूं कि वाई मैक्स लो, तो इस केस में वाई मैक्स अगर आपको लेना है तो फिर आपको पता है दूरी ज्यादा बड़ी कहाँ है, तो ऑब्वियसली बात है टॉप वाली दूरी कम है और नीचे वाली दूरी जो है वो ज्यादा है, तो इसलिए इसको वाई मैक्स लेंगे। तो एसिमेट्रिक बॉडी क्रॉस सेक्शन के केस में आपको खुद डिसाइड करना पड़ेगा कि मैक्सिमम वाई मुझे ऊपर वाला लेना चाहिए नीचे वाला। मतलब अगर इस ट्रायंगल की हाइट एच है, एच है तो यहां तक का डिस्टेंस आपको पता ही है एच बाई थ्री है और ये distance two H by three है, तो आपको वाई मैक्स क्या लेना है टू एच बाई थ्री, क्योंकि ये बड़ा डिस्टेंस है। तो जो डिस्टेंस बड़ा है वो आप हमेशा लेके चलेंगे। तो समझ गए दोनों सिंपल। तो ये वाई का मेन मुद्दा होता है। बाकी अगर आपको बोलता है कि इस फाइबर में निकालिए, मतलब इतना ही ऊपर निकालिए, तो फिर उतना ही लीजिए वाई। अगर एग्जैक्टली वाई बोल देता है कि भाई न्यूट्रल एक्सिस से ये मान लीजिए पूरा टेन एम एम है और वो बोले न्यूट्रल एक्सिस से दो ही एम एम ऊपर लीजिए, तो दो ही एम एम ऊपर लोगे। मैक्सिमम बोल देगा तो फिर देखना पड़ेगा सिमेट्रिक है तो कहीं भी ले लो, टॉप या बॉटम बराबर ही रहेगा। अगर एसिमेट्रिक है तो जहां बड़ा डिस्टेंस है वहां आप वाई मैक्स लोगे। ये सिंपल सी बेसिक से फंडा होते हैं न्यूमेरिकल के लिए, ठीक है ना। बाकी, बाकी बात वही है आई की, आई आप कुछ भी पुट करें, ठीक है ना। जैसे मैंने बताया आपको कि स्टैंडर्ड केसेस रहेंगे तो एम मैक्स आप उसके हिसाब से पुट करेंगे कि डब्ल्यू एल बाई टू है या जो भी लोड है जो भी हिसाब से है, वाई मैक्स इस फंडे के हिसाब से पुट करेंगे और आई जो है वो भी डायरेक्ट आपको केसेस दिए रहते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट क्या है। तो एम मैक्स के तो मैं सारे चार्ट दे चुका हूं, आई का भी चार्ट आपको दे दूंगा, वहां से आप आराम से आई की भी वैल्यू हर, हर क्रॉस सेक्शन के लिए आप पुट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इस फंडे को थोड़ा सा शॉर्टकट बेसिक तरीके से लिखते हैं कि हमें पता है we have equation M by I is equal to sigma B by Y is equal to E by R. मैंने आपको जैसा बताया फंडा, उस हिसाब से मैंने आपको क्या बताया कि कोई भी क्रॉस सेक्शन होता है बीम का, ये कोई न्यूट्रल एक्सिस होती है, ठीक है ना, न्यूट्रल एक्सिस होती है। तो मैंने आपको बताया कि किसी भी बीम में एक उसका टॉप पोर्शन होता है, एक उसका बॉटम पोर्शन होता है और एक न्यूट्रल एक्सिस होती है। तो इसीलिए जब आप सिग्मा निकाल रहे हैं तो we all know that sigma B is equals to M Y by I होता है, ठीक है ना। अब इस पूरी बीम के लिए एम, एम और आई ये तो सेम ही रहने वाला है, मतलब मैं किसी भी फाइबर पे निकालूं, वाई में कहीं भी लूं, एम और आई तो सेम रहेगा। तो इसीलिए आपको बहुत बार ये पूछा जाता है कि बताइए sigma top upon sigma bottom का रेशियो क्या होता है।
ठीक है, तो इसलिए आपको याद रखना है, देखो बेंडिंग स्ट्रेस टॉप में कितना है और बॉटम में कितना है, उसके लिए बेंडिंग मोमेंट तो वही रहने वाला है, आई भी वही रहने वाला है, सिर्फ फर्क किसका होगा, वाई का। तो Y top upon Y bottom. इसलिए डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कभी रहता है तो आपको जस्ट वाई का ध्यान रखना है। अब मैं आपको सिंपल सा फंडा बताऊं, जैसे केस नंबर वन जो मैंने अभी बताया वो उसी के ऊपर है। For circular shape, rectangle, square, rectangle, ठीक है ना, इन शेप्स के लिए, ठीक है, सर्कुलर, स्क्वायर एंड रेक्टेंगल, इन ये सब क्या है, सिमेट्रिकल शेप्स है। तो इन सब के लिए आपको क्लियर कट पता होना चाहिए कि इन सब में वाई मैं कहीं भी लूं, क्योंकि देखिए ये इसकी न्यूट्रल एक्सिस होगी, है ना, ये इसकी न्यूट्रल एक्सिस होगी। मैं डिफरेंट पेन का यूज करूं तो आपको पता है ये इसकी न्यूट्रल एक्सिस है, इसकी भी, इसकी भी, तो यहाँ पे टॉप से बॉटम डिस्टेंस बराबर होंगे। तो ऐसे में आपका sigma top upon sigma bottom इन सभी केसेस के लिए हमेशा इक्वल टू वन होगा, ये बात तय है। ठीक है, केस नंबर टू आपको पेपर में पूछता है फॉर ट्रायंगुलर, तो ये अभी जैसे मैंने आपको बताया वैसे आपको याद होना चाहिए। अगर मैं बोलूँ कोई ट्रायंगुलर बीम है, उस ट्रायंगल के लिए मैं आपसे पूछूं, मान लीजिए अब ट्रायंगल भी ऐसा रखा हो या वैसा रखा हो डिपेंड करेगा, ठीक है ना, ये ट्रायंगुलर कैसा आपको पूछे, ऐसा पूछे या फिर ऐसा पूछे, ये इस चीज पे बहुत डिपेंड करेगा कि ट्रायंगल आपको किस तरह, तो इसलिए ध्यान रखिएगा। अगर ऐसा पूछ रहा है ट्रायंगल, टॉप पोर्शन ये है और बॉटम पोर्शन ये है, ठीक है ना, और ये न्यूट्रल एक्सिस है आपकी, this is the neutral axis. तो अब ये बात क्लियर है कि अगर इसकी हाइट h है, जैसे मैंने आपको बताया था ये हाइट h है, तो न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर का डिस्टेंस क्या होगा, two H by three. Neutral axis से नीचे का डिस्टेंस क्या होगा बॉटम फाइबर का, एच बाई थ्री। तो अब ये बात क्लियर है ना कि अब ऐसे में मैं sigma top upon sigma bottom निकालता हूं ट्राइंगल के केस में, तो ट्राइंगल के केस में टॉप का डिस्टेंस है ये, बॉटम का डिस्टेंस है ये, तो मतलब two H by three upon H by three, Y top upon Y bottom, तो बचा क्या रेशियो टू। तो ट्राइंगल के केस में यही रेशियो जो है वो डायरेक्टली टू लिख सकते हैं हम, और अगर ट्राइंगल में उल्टा कर दूं तो वन बाई टू, ठीक है ना। तो अगर मैं ट्राइंगल को ऐसे कर दूं, बीम को ऐसे कर दूं और ये टॉप और ये बॉटम बोलूं, और ये न्यूट्रल एक्सिस है तो यही रेशियो वन बाय टू हो जाएगा। ये चीज का आपको ध्यान रखना है, सेम रेशियो जो है वो वन बाय टू हो जाएगा। तो मेरी बातों को प्रॉपर सुनिए, ठीक है। केस नंबर थर्ड, अब कोई भी असिमेट्रिक है, case number third, any asymmetric body, ठीक है। तो एसिमेट्रिक बीम अगर मैं कोई ले रहा हूं, या, या चलो एसिमेट्रिक नहीं बोलते, कोई ऐसा क्रॉस सेक्शन बोलते जो सबसे ज्यादा कॉमन नहीं पूछा जाता, जैसे इन या फॉर, अब देखो आई सेक्शन आएगा तो आई सेक्शन तो सिमेट्रिक भी हो सकता है, ठीक है ना। तो अगर आपको पूछे फॉर टी सेक्शन, अगर आपको टी सेक्शन दे, अब टी सेक्शन आप सभी को पता है टी सेक्शन कैसा होता है, टी सेक्शन कुछ इस तरह का होता है, कुछ ऐसा होगा आपका टी सेक्शन, है ना, बट टी तो इसे ही बोलेंगे। तो इस तरह का कोई टी सेक्शन हुआ, तो टी सेक्शन में अगर मैं बोलूंगा तो सेंट्रोइड कहाँ होगा, सेंट्रोइड कोई यहां होता है, न्यूट्रल एक्सिस यहां से पास हो रही होती है, ठीक है। तो न्यूट्रल एक्सिस यहां से पास हो रही होगी, तो ऐसे में आपको पता है कि टॉप वाला जो फाइबर होगा वो कम होगा और बॉटम वाला ज्यादा होगा दूर, तो दिस इज वाई बॉटम और वाई टॉप। तो ये ऑब्वियसली बात है Y T is less than Y B, तो इस केस में हमेशा टॉप टू बॉटम का अगर मैं रेशियो बोलूं, ठीक है, और हो सकता है पेपर में रेशियो भी उल्टा कर दे बॉटम टू टॉप, तो क्यों रटने वाली चीज नहीं है, इसलिए समझ के सम-, लिखो इसे, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमेशा पता है हमें कि वाई टी तो कम रहेगा, तो it is always less than one. तो ये इसलिए बोला मैंने इस तरह का इसलिए लिखा रहा हूँ कि इस तरह का पेपर में पूछा जा चुका है ई एस जैसे पेपर में, तो लेस देन वन, क्लियर है। तो सिंपल ये फंडा आपको बेसिक सा ध्यान रखना होता है इन चीजों को लेके। बाकी कुछ कैलकुलेशन भी समझते हैं टॉप बॉटम को लेके, तो आइए उसके बारे में ही बात करते हैं। तो इतना आई थिंक सबको क्लियर है पहले, क्योंकि इतना क्लियर है उसके बाद बाकी की चीजें सोची जा सकती हैं, ठीक है ना। और लास्ट ये चीज भी ध्यान रखिए कि जब हम sigma is equals to M Y by I बोलते हैं और हमें पता है कि ये मैक्स लेने पे हमारी जो है वो स्ट्रेंथ निकल के आती है, तो फिर ऐसे में सिग्मा मैक्स आपको ध्यान रखना है कि M I upon Y max को अगर मैं लिखूं तो ये जो है ये क्या है, रेसिप्रोकल टू स्ट्रेंथ है, तो दैट विल गिव जेड। ये क्या है, जेड, इसको बोला जाता है sigma X is equal to M by Z. तो जेड याद रखिए, Z is called section modulus, Z को हम बोलते हैं सेक्शन मॉडुलस। तो सेक्शन मॉडुलस जो है वो बताता है आपकी decides the स्ट्रेंथ ऑफ, स्ट्रेंथ ऑफ आपका क्रॉस सेक्शन, किस क्रॉस सेक्शन का स्ट्रेंथ कैसा रहेगा ये आपको सेक्शन मॉडुलस से पता चलता है। तो कई बार सेक्शन मॉडुलस भी डायरेक्टली पूछे जाते हैं, जैसे कि एक आध मैं बता दूं कि कई बार सेक्शन मॉडुलस भी जो हैं वो डायरेक्टली पूछे जाते हैं। जैसे कि मान लीजिए हम सिंपल बोलें कि सेक्शन मॉडुलस आप निकालने जा रहे हैं किसी का और आपसे पूछा जाए, बेसिक सी बात, ठीक है, हम पूछा जाए कि जैसे मान लीजिए एक रेक्टेंगल है, ये बी है, ये डी है, ये न्यूट्रल एक्सिस है, तो हमें पता है ये डिस्टेंस क्या है, डी बाई टू, ठीक है। तो अगर मैं जेड निकाल रहा हूँ तो आई बाय वाई क्या है, आई अपॉन वाई मैक्स को अगर मैं पुट कर रहा हूँ तो we know that I is equals to B D cube by twelve और Y is equal to D by two, तो टू सिक्स डी स्क्वायर। तो आप डायरेक्ट भी याद रख सकते हो कि किसी भी रेक्टेंगल का सेक्शन मॉडुलस होता है B D square by six, है ना, B D square by six. तो ऐसे भी हम डायरेक्टली याद रख सकते हैं, इसमें कोई भी समस्या नहीं है, ठीक है। अगर मैं जेड ऑफ स्क्वायर बोल रहा हूं, ठीक है ना, और अगर नहीं भी है तो याद मतलब ये उस टाइम निकाल भी सकते हैं, बहुत ज़्यादा अभी इसमें टाइम खर्च नहीं होता है, लेकिन याद रहे तो थोड़ा सा ईजी है, फटाफट उतना स्पीड से काम होता है, ठीक है ना। तो I upon Y max, I is equal to क्या होता है, बी की पावर, आई में तो दोनों साइड बराबर होती है, तो बी की power four by twelve divide by B by two, तो that is six B cube by six, ठीक है। जेड ऑफ सर्कल अगर मैं बोलूँ तो सर्कल में आई क्या हुआ, pi D four by sixty four, अगर सर्कल का डाया डी है तो आई है pi D four by sixty four और ये है डी बाई टू, तो यहाँ पे भी टू थर्टी टू क्यूब, तो pi D cube by thirty two, that will be the circular, ठीक है। तो इस तरह के जो है हम लोग इजीली कर सकते हैं किसी भी सिस्टम के लिए, ठीक है। अब जैसे एक बेसिक सा फंडा बोलें कि एक बेसिक सा फंडा भी आप लोगों को कभी-कभी पूछ सकता है। अगर हम देखें Pure Bending में कि कोई बीम है, ठीक है, उसमें मोमेंट लगा, कैसा भी मोमेंट हो सकता है, ऐसे ही हो सकता है, ऐसे ही हो सकता है, ये कोई मोमेंट लगा। तो वी नो दैट कि बीम जो है वो इस तरह से मान लीजिए बेंड होती है, बीम जो है वो इस तरह से बेंड होती है। तो if this is the neutral axis, तो आप सभी को पता है कि न्यूट्रल एक्सिस में कोई चेंजेस नहीं आते हैं। If this is the neutral axis, तो आपको पता है कि न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर जो है वो अंडर टेंशन चले गया है, टेंसाइल फोर्स लग रहा है, और न्यूट्रल एक्सिस से नीचे जो है वो कंप्रेसिव फोर्स लग रहा है, ठीक है। और ये ठीक उल्टा हो जाएगा अगर मैं ऊपर को बेंड करूंगा। तो ये चीज आपको सिंपल समझनी होगी। तो कई बार ये टेंसाइल फोर्स के वजह से टोटल स्ट्रेस कितना लग रहा है टॉप फाइबर में, बॉटम में कितना लग रहा है टोटल, ये भी कैलकुलेट करने को आता है। तो इसको डायरेक्ट केस कैसे पूछा जाता है, जैसे यहां तो आप बता देंगे कि ऊपर का टेंसाइल जो है, ऊपर का टेंसाइल जो है वो है sigma B is equal to M Y by I, ठीक है, सिंपल। और नीचे का वाई उस हिसाब से आप पुट करेंगे, टॉप यहाँ से यहाँ तक की दूरी है ना, बराबर है तो बराबर रहेगा, और बॉटम जो है वो M Y bottom by I, ये आप पुट कर देंगे। अब आपको पता है कि अगर ये दो वाई बराबर है, एम भी बराबर आई, तो ऐसे में मतलब जितना टेंसाइल जनरेट होगा फोर्स ऊपर नहीं उतना ही कंप्रेसिव लगेगा, सिंपल है, दोनों स्ट्रेसेस बराबर होंगे। लेकिन अगर आपको इसके अलावा कोई प्रॉब्लम आए, जैसे कि अगर मैं प्रॉब्लम बोलूँ कुछ इस तरह की, अब ये इंपॉर्टेंट है, हाँ, पुराने क्वेश्चंस रहे हैं बहुत ज़्यादा, वी नो दैट कि दिस इज न्यूट्रल एक्सिस, और मैं आपको बोलूँ कि यहाँ पे एक फोर्स लग रहा है P, that force is E distance above, centroid से ई डिस्टेंस ऑफसेट एक P फोर्स लग रहा है, तो बताइए टोटल स्ट्रेस टॉप पोर्शन में कितना होगा, बॉटम में कितना होगा, ठीक है। या आपसे पूछ सकता है कितना कितना पूछ सकता है और कौन सा ज्यादा होगा, टॉप में ज्यादा होगा कि बॉटम में ज्यादा होगा, ये भी पूछ सकता है। तो इसका सिंपल सा तरीका है, देखिए यहां पे एक तो है डायरेक्ट स्ट्रेस, डायरेक्ट स्ट्रेस जो है वो दोनों में लगेगा, टॉप में भी और बॉटम में भी, इस पी के वजह से। पी का जो टेंसाइल एक्सियल है, ये एक्सियल फोर्स तो दोनों में महसूस होगा, इसमें भी और इसमें भी, तो इसलिए डायरेक्ट स्ट्रेस जो है वो दोनों में लगेगा। इसको मैं आप जनरली सिग्मा ए कह देते हैं, axial stress that is P upon A. तो ये दोनों में लगेगा, इसमें भी और इसमें भी, ठीक है ना। तो ये तो दोनों में लगेगा, टेंसाइल है तो दोनों में प्लस प्लस ही होगा, कंप्रेसिव होता तो दोनों में नेगेटिव नेगेटिव लेता, तो ये तो दोनों में लगेगा। अब इनडायरेक्ट स्ट्रेस कैसे लगेगा? इनडायरेक्ट स्ट्रेस मतलब अब आपको पता है कि ये पी फोर्स ऐसे है, तो सेंट्रॉइड से देखो तो P इंटू ई का एक मोमेंट भी लगेगा। सेंट्रॉइड से देखें तो P इंटू ई का एक मोमेंट भी लगेगा पी ई करके। तो पी ई अगर मोमेंट लगेगा, है ना, ये सिंपल सी बात है, मैं कोई एग्जांपल लेके भी आपको बता देता हूं।
देखो एक एग्जांपल समझाता हूं। तो यहाँ पे ये कोई हमारा क्रॉस सेक्शन है मानो, अब इस क्रॉस सेक्शन में मैंने ये ऐसा क्रॉस सेक्शन है, अब इस पे मैं यहाँ पे फोर्स लगा रहा हूँ ऊपर पे। मैंने क्या बोला, सेंट्रॉइड यहाँ है कहीं बीचों बीच है ना, इसका बीचों बीच कहीं सेंट्रॉइड है, लेकिन मैं सेंट्रॉइड पे ना लगा के उसके ऊपर से पी फोर से खींच रहा था, ई डिस्टेंस ऊपर इस पी फोर से ऐसे खींच रहा था। तो क्रॉस सेक्शन का जो एक्सियल है वो तो पूरे में लग रहा है, टॉप में भी बॉटम में भी, तो एक्सियल एक्सियल हमने दोनों में जोड़ दिया। डायरेक्ट स्ट्रेस तो पूरे क्रॉस सेक्शन में लगता है, क्योंकि आप क्रॉस सेक्शन ले रहे हो पूरा तो उसमें टॉप बॉटम कुछ नहीं होता, वो ए में लग रहा है तो पूरे ए में दोनों में जोड़ दिया, टेंसाइल है तो टेंसाइल जोड़ दिया। लेकिन अब इस, इस फोर्स की वजह से जो इनडायरेक्ट स्ट्रेस लग रहा है, अभी आप ये फाइबर देखिए, सामने वाला प्लेन देखिए कि जब मैं ऐसे कर रहा हूं तो ये प्लेन आपको बेंड होता हुआ दिखाई दे रहा है, समझ रहे ना। ये प्लेन देखिए सीधा था, जब मैं पी फोर सेंटर से खींचता तो there is no bending, centre से ये पी फोर सेंटर से खींचता तो सेंटर से खींचने पे मुझे कोई भी बेंडिंग नहीं होती, सीधा सीधा खींचा चला जाता, जैसे एग्जाम, फिर डायरेक्ट डायरेक्ट स्ट्रेस रहता। लेकिन अब ये पी ऊपर लगने की वजह से इसमें क्या हो रहा है कि पी ऊपर लगने की वजह से क्या हो रहा है, आपको ये सीधा प्लेन जो दिखाई दे रहा है, ये मेरे खींचने पे ये प्लेन आपको बेंड होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब जब ये बेंड हो रहा है तो आप देख रहे हो कि ऊपर का पोर्शन जो है वो ऐसे बेंड हो रहा है, क्योंकि मोमेंट जो है वो इस तरफ लग रहा है, पीई का मोमेंट ऐसे लग रहा है, तो जिससे ऊपर वाला पोर्शन ऐसे बेंड हो रहा है और बॉटम वाला पोर्शन जो है वो ऐसे बेंड हो रहा है, है ना। तो मेरे ऐसे खींचने पे ऊपर वाला पोर्शन ऐसे दिख रहा है ना, इस तरह का कर्व जो है वो ऐसे फॉर्म हो रहा है, ये ऐसे और ये ऐसे। तो ये जो बेंडिंग हुई इसमें आप देख सकते हो कि इनडायरेक्ट स्ट्रेस की वजह से यहां तो लगा टेंसाइल, है ना, तो बेंडिंग स्ट्रेस में बोलूंगा यहां तो है टेंसाइल। तो ये बात क्लियर है कि इसमें टेंसाइल मतलब पॉजिटिव, तो ये तो ऊपर को खींच रहा है तो बेंडिंग स्ट्रेस इसमें प्लस ही लगा। लेकिन इधर वाले में देखो एक्सियल स्ट्रेस की वजह से खींच रहा था, लेकिन बेंडिंग की वजह से क्या हो रहा है, कंप्रेस हो रहा है, कंप्रेस हो रहा है, तो कंप्रेस हो रहा है तो माइनस सिग्मा बी। समझ आ रही है बात? सिंपल है। बॉटम में बेंडिंग स्ट्रेस नेगेटिव लग रहा है, टॉप में, टॉप पहले ही खींच, देखो टॉप और बॉटम डायरेक्ट स्ट्रेस की वजह से खींचे चले जा रहे थे, लेकिन बेंडिंग स्ट्रेस की वजह से टॉप तो और खींच रहा है, लेकिन बॉटम जो है वो कंप्रेस हो रहा है। तो अब इन दोनों में जो बड़ा होगा वो बॉटम के साथ होगा। तो यहां पे बड़ा सिंपल सा इफेक्ट है। अच्छा वो बुक फटी नहीं, वाइफ की मेडिकल की बुक थी तो बहुत दिक्कत हो जाती, आगे के लेक्चर नहीं आ पाते फिर अगर कुछ हो जाता, ठीक है ना। तो यहाँ पे sigma A minus sigma B, sigma A plus sigma B, तो ये सिंपल है, आप अंतर देख सकते हो। तो अब ऐसे में मैं बेंडिंग स्ट्रेस बोल रहा हूं, that is M Y by I, ये ऐसे ही निकालोगे अब आप, ठीक है ना।
सिंपल इस तरह से, बस यहाँ प्लस यहाँ माइनस। तो अब आप देख सकते हो इन दोनों में बड़ा कौन है, इसमें से तो घट रहा है लेकिन इसमें बढ़ रहा है। तो आप ये भी कह सकते हो, देखो टॉप बॉटम अलग अलग निकाल लोगे अब आप, तो आप ये भी कह सकते हो कि इस केस में टॉप में ज्यादा स्ट्रेस लग रहा है एज कंपेयर टू बॉटम के, समझ रहे ना। तो आप साथ साथ ये रिजल्ट भी बता सकते हो कि टॉप में ज्यादा स्ट्रेस लग रहा है एज कंपेयर टू बॉटम के। तो ये दो चीजें आपसे पूछता है, एक टोटल स्ट्रेस कितना कितना कहां कहां लगेगा, और कैलकुलेशन वही है, ए की जगह पे सिग्मा, ए की जगह पे P upon A, P upon A रखोगे और बी की जगह पे एम वाई वाई आई रखोगे। बस बॉटम के लिए वाई वही होगा जो बॉटम वाला होगा, टॉप के लिए टॉप, और एम और आई तो सेम रहेंगे। तो इस तरह से हम आराम से कैलकुलेशन जो है वो कर लेते हैं जो भी हम यहाँ पे लेना चाहते हैं। क्लियर है, समझ आ गई बात? तो अब ऐसे फोर्स को मैं कहीं पर भी लगाऊं तो आप आराम से कर सकते हैं। एक क्वेश्चन इस पे और इंपॉर्टेंट है जो किसी ने पूछा भी था परसों, वो लेकिन मैं क्वेश्चन ऑफ द डे में शेयर करूंगा, आप उसको सॉल्व करिएगा, ठीक है। एक इसी चीज को लेके प्रॉब्लम रहेगी, ठीक है ना, कि टॉप में कितना स्ट्रेस है बॉटम में कितना, वो मैं आपको क्वेश्चन ऑफ द डे में कल शेयर करूंगा या आज शाम को शेयर करूंगा, आप उसको सॉल्व करिएगा, ठीक है। थोड़ा सा एक डिजाइन क्राइटेरिया भी बता देता हूं आपको कि डिजाइन क्राइटेरिया के लिए फॉर सेफ डिजाइन आपको हमेशा ध्यान रखना होता है। जब आप बीम को डिजाइन करते हैं तो हमेशा ध्यान ये रखते हैं कि जो भी मैक्सिमम मोमेंट आप लगा रहे हो it should always be less than equal to moment resistance, या बोलो कि मोमेंट रेजिस्टेंस, ठीक है ना, that is called moment of resistance, ठीक है ना। ये वो है जो इसके अगेंस्ट जनरेट होगा, तो ये जब तक इससे बड़ा है तब तक बॉडी जो है वो सेफ रहेगी, लेकिन अगर रोकने वाली क्षमता से ज़्यादा लग जाएगा तो बॉडी जो है वो अनसेफ हो जाएगा डिज़ाइन, ठीक है ना। तो ये चीज़ का सिंपल सा ध्यान रखना होता है। और बाकी आपको पता है कि सिग्मा जो है परमिसिबल, जितना परमिट आप कर रहे हो, ठीक है ना, या इंड्यूस्ड कह सकते हैं, इट शुड ऑलवेज बी, तो जितना भी आप स्ट्रेस जनरेट कर रहे हो तो समझ लीजिए मटेरियल की जो अपनी स्ट्रेंथ है, ठीक है ना, उससे आप हमेशा मटेरियल की जो अपनी स्ट्रेंथ है उससे आप हमेशा कम से कम जनरेट कर सकते हो। या आप ऐसा बोल लो कि मैक्सिमम जो लग रहा है, ऐसा भी बोल सकते हो कि मैक्सिमम जो लग रहा है that should always be less than equal to जितना आप परमिट कर रहे हो, ठीक है ना। तो परमिट हमेशा ज्यादा करना है, उससे कम कम मैक्सिमम लगना चाहिए, तो भी क्या है, सेफ डिजाइन है, ठीक है। अब इसके हिसाब से आप निकाल सकते हो, जैसे कि आप सिग्मा को क्या लिख रहे हो, एम बाई जेड लिख रहे हो, है ना। इसको आप क्या लिख रहे हो, सिग्मा मैक्सिमम के हिसाब से आप फॉर्मूला क्या लिख रहे हो, एम अपॉन जेड, जेड वही न्यूट्रल एक्सिस के about, less than equal to sigma permissible, ठीक है ना। तो you can just write M less than equal to Z into sigma permissible. तो इस तरह की, तो ये जो होता है हमारा, ये एक तरह का मोमेंट रेजिस्टेंस ही तो है, ये मोमेंट रेजिस्टेंस ही होता है। तो इस तरह की इक्वेशन से हमें कहीं ना कहीं जो है वो सेफ डिज़ाइन और कैलकुलेशन में हेल्प मिलती है। तो ये भी एक आपको सिंपल सा रिलेशंस ध्यान रखने हैं जो हमारे डिज़ाइन ऑफ बीम में काम आते हैं। ठीक है, एक और इम्पोर्टेंट कंसेप्ट मैं बताता हूँ जिसकी ज़रूरत पड़ती है। कभी-कभी ये कंपैरिजन करने को आता है, एक स्क्वायर आपको ऐसा दे देगा और एक स्क्वायर आपको कुछ ऐसा दे देगा। ठीक है, दोनों में फ़र्क क्या है? दोनों में फ़र्क ये है, ये है स्क्वायर विद साइड वर्टिकल या साइड हॉरिजॉन्टल बोल सकता है, और ये है स्क्वायर विद डायगोनल वर्टिकल। ठीक है ना, तो ये मैंने आपको पहले भी कई जगह बताया है कि इस केस में अगर ये ए साइड है, ये ए साइड है, तो ऐसे में स्क्वायर की जो कैलकुलेशन आती है तो आई में कोई फ़र्क नहीं आता, आई ए फोर बाई ट्वेल्व आपका आना है। लेकिन याद रखिए जेड जो है वो आपका Z of square with side vertical is equal to root two times of Z with square as a diagonal vertical. ये आपको ध्यान रखना है रिलेशन जो आपको कहीं ना कहीं कोई पूछ सकता है सेक्शन मॉडुलस के लिए। ठीक है ना, तो ये चीज़, और ये रूट टू की वैल्यू जरूरी नहीं कि रूट टू ही लिखा है, वन पॉइंट फोर वन फोर करके भी लिखा सकता है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, one point four one four Z of square diagonal, ठीक है ना, वर्टिकल डायगोनल वाला केस। और यार रखिए जरूरी नहीं है डायगोनल वर्टिकल बोले, डायगोनल हॉरिजॉन्टल ही बोल सकता है कि साइड को हॉरिजॉन्टल रखोगे तो ये केस है, ठीक है ना, और साइड डायगोनल को हॉरिजॉन्टल रखोगे तो ये केस है। तो ऐसा भी बोल सकता है कि डायगोनल को वर्टिकल रख के भी बोल सकता है और डायगोनल को हॉरिजॉन्टल, बात एक ही है, क्योंकि एक डायगोनल वर्टिकल तो एक डायगोनल हॉरिजॉन्टल रहेगा, ऐसे ही एक साइड वर्टिकल तो एक साइड हॉरिजॉन्टल रहेगी, तो ऐसा भी डायरेक्ट जो है वो पूछ लेता है। ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए सामने मैंने कुछ केस बनाए हैं, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ इन केसेस के बारे में। जैसे आपको पता है कि ये न्यूट्रल एक्सिस है तो वाई मैक्स क्या होगा, तो आपको पता है ये डिस्टेंस जो है वो है आपका डी बाई टू, तो वाई मैक्स आप कहीं भी ले सकते हो ऊपर या नीचे, तो that is D by two. तो टॉप लो या बॉटम लो बराबर है। न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट जो है आई जो है वो न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट कितना है, दैट इज आपका B D cube by twelve, इसमें तो कोई भी दो राय नहीं है। ठीक है, और जेड क्या हो जाएगा, जेड अभी हमने निकाला था, that will be I upon Y, that is B D square by six. ठीक है ना, ये सिंपल हो जाएगा। ऐसे ही सेम अब मैं स्क्वायर की बात करूं तो स्क्वायर में भी आपको पता है कि अगर ये जो है डायमेंशन वो ए है, मान लीजिए ए लेते हैं हम इसे, ए ए डायमेंशन है, that will be A by two, तो ये हो जाएगा ए बाई टू। और आई जो है न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट वो हो जाएगा हमारा ए फोर बाय ट्वेल्व, ठीक है ना। और जेड जो है न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट वो हमारा हो जाएगा बस वही A cube by six, A cube by six, ये अभी हम निकाल चुके हैं। बस एक बार प्रॉपर चार्ट, क्योंकि जो भी आप चार्ट बना रहे हो ना यार रखो, जो भी आप चार्ट बनाते हो, जो मैं आपको जैसे S F D B M D का मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट वाला चार्ट है, या मैं ये, अ, मोमेंट ऑफ इनर्शिया वाला चार्ट है, या कोई स्लोप डिफ्लेक्शन वाला, जो भी आप चार्ट बनाते हो उसको नोटबुक तक मत रखो। अगर आप सिर्फ नोटबुक तक रखोगे तो फिर समस्या क्या हो जाएगी, जब जब नोटबुक खुलेगी तभी आप याद रखोगे उसे देखने का, नहीं तो नहीं। ये चार्ट हमेशा सामने रूम में होने चाहिए, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट के हों, अलग-अलग। SOM के आपने दो तीन एक साथ लगा दिए, कहीं पर प्रोडक्शन के लगा दिए, खासकर उनमें ज़्यादा जिनमें याद रखने की जरूरत आपको बार-बार होती है या आप बार-बार भूलने का चांस रहता है, उनमें बहुत ज़रूरी है कि आपको प्रॉपर चीज़ें याद रहे। क्लियर है? तो जैसे कि, जैसे कि अब यहाँ पे मैंने बताया, अब ये साइड ए है तो आपको पता है ये वाली साइड कितनी होती है, ये होती है रूट टू ए, ठीक है ना। और ये कितना होगा, ये डिस्टेंस, तो ऑब्वियसली बात है ये डिस्टेंस कितना होगा, ये total root two A, root two A का divide by that is A by root two, है ना। रूट टू ए को अगर मैं हाफ करूंगा तो ए बाय रूट टू, तो बस ये हो जाएगा वाई यहाँ पे ए बाय रूट टू, ठीक है ना। न्यूट्रल एक्सिस के about A four by twelve, और यहाँ पे आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर उसके हिसाब से हम देखें तो ए क्यूब बाय, भाई याद रखना है देखो ए क्यूब बाय सिक्स है तो ए क्यूब बाय सिक्स, और हमने क्या बताया था फर्क क्या है सिर्फ रूट टू का, A cube by six root two, ठीक है ना। तो इतना फर्क आ जाएगा आपका जेड में, ठीक है ना। तो सेम ऐसे ही इसके साथ है, हमें पता है वाई मैक्स यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, दैट इज ये एच है तो ये टू एच बाय थ्री है, तो इस केस में ये टू एच बाय थ्री हो जाता है वाई मैक्स। और मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें पता है moment of inertia neutral axis के अबाउट होता है B H cube by thirty six, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है हमेशा ट्रायंगल का फॉर्मूला। और इसका बेस के अबाउट भी बहुत बार पूछा जाता है कि ट्रायंगल का उसके बेस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, तो बेस के अबाउट आप पैरेलल एक्सिस थ्योरम से निकाल सकते हैं, लेकिन हम डायरेक्ट याद रखना है B H cube by twelve, ठीक है ना। और आपका जेड क्या हुआ, तो जेड आपका यही है, ये डिवाइड बाय दिस करेंगे तो थ्री थर्टी टू, थर्टी टू और ट्वेल्व आपका दैट इज ट्वेंटी फोर, तो ये हो जाता है हमारा that is B H square by twenty four, ठीक है ना। तो ये जो है चीज़ें ज़्यादा पूछी भी नहीं गई हैं, लेकिन इक्वली इतनी इंपॉर्टेंट है तो आपको ध्यान रखना है। अब इसके अलावा जो शेप बचती है वो आपकी बचती है सर्कुलर। अब एक सर्कुलर शेप अगर हम लें जिसमें न्यूट्रल सेंट्रॉइड ये रहेगा, तो this will be the neutral axis. तो आपको पता है that is the Y max कितना हो जाता है, अगर डाया डी है तो Y max will be D by two, radius के बराबर डी बाई टू, ठीक है। और आई जो है न्यूट्रल एक्सिस के बाद वो कितना है, pi D four by sixty four, और जेड न्यूट्रल एक्सिस के बाद कितना हो जाएगा, तो अभी हमने निकाला था ये pi D cube by thirty two, pi D cube by thirty two, simple. ये बेसिक सी बात यहाँ पे रहती है। अगर मैं इसी की जगह पे हॉलो सेक्शन लेता हूँ, कोई हॉलो बीम ले लूँ, इतनी ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर इस तरह की हॉलो सेक्शन ले लूँ तो आप सभी को पता है, मान लीजिए स्मॉल डाया स्मॉल डी लूँ और बाहर का डाया जो है मैं कैपिटल डी लूँ, तो अब इस केस में जो है आपका वाई मैक्स और ये सब चीज़ें क्या हो सकती हैं, ठीक है ना। तो याद रखिए आउटर डाया जो होता है वही मेनली सेंट्रॉइड डिपेंड करता है, तो आउटर डाया डिवाइड बाय टू ये हो जाएगा आपका वाई मैक्स, और आई जो होगा वो होगा आपका pi D four by sixty four one minus K की पावर फोर, जिसमें के क्या होता है हमारा, तो हमारा के होता है inner dia upon outer dia का रेशियो, ठीक है ना, ये हम लोग यूज करते हैं। और जेड क्या हो जाएगा, तो जेड वही है डी बाई टू से डिवाइड करोगे तो pi D cube by thirty two, बस समझ लो वन माइनस के की पावर फोर जो है वो साथ साथ लेना है, यहाँ पे कट तो नहीं रहा है, थोड़ा सा इसको ऐसे कर देते हैं, ठीक है ना। तो ये इस तरह से आपको लेना लेना है, लेकिन सर्कुलर के लिए कुछ कंफ्यूजन फिर भी रहते हैं जो मैं आपको कहीं और भी बता सकता हूँ और यहीं पर भी बता सकता हूँ। जैसे कि ये आपने नोट कर लिया होगा, लेकिन सर्कुलर को लेके कुछ चीज़ें और भी पूछी जाती हैं, जैसे कि आपने निकाला वाई मैक्स, आपने निकाला मोमेंट ऑफ इनर्शिया, आपने निकाला सेक्शन मॉडुलस, मैं अलग से लिख देता हूं, आपने निकाला सर्कुलर के लिए section modulus, moment of inertia, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपने निकाला pi D four by sixty four, ठीक है। यहाँ पे मैं कई बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होता है तो उसके लिए मैं कुछ चीज़ें बिल्कुल क्लियर क्रिस्टल क्लियर लिख देता हूँ ताकि आगे से कोई कंफ्यूजन ना रहे। न्यूट्रल एक्सिस का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो सेक्शन मॉडुलस न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट आपने निकाला, प्रॉपर लिख भी देता हूँ, सेक्शन मॉडुलस आपने निकाला Z N A is equals to pi D cube by thirty two, ठीक है ना। अब कभी-कभी लिखा होता है polar moment of inertia, Polar moment of inertia. तो इसको लेके कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, तो याद रखिए that will be equal to pi D four by thirty two, ठीक है। तो ये है moment of inertia neutral axis के अबाउट। पोलर होता है सेंट्रल एक्सिस के अबाउट। देखो जो ये वाला मोमेंट ऑफ इनर्शिया वो ये ऐसे या ऐसे होगा, मतलब एक्स एक्स या वाई वाई, लेकिन ये जो होता है ये होता है जेड जेड, ठीक है ना। याद रखिए ये आई एक्स एक्स या वाई वाई होता है, ठीक है ना, ये है वाई वाई। तो ऐसे निकालो या एक्स एक्स के दौरान निकालो, बराबर ही है, लेकिन जो जेड जेड है वो सामने है, तो ये होता है I Z Z. Polar moment of inertia मतलब बॉडी को उसके एक्सिस पे घुमाना, तो that polar moment of inertia. तो पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर आपको बोलता है तो वो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, that is pi D four by thirty two. ऐसे ही सेम आपको पोलर मॉडुलस पूछ सकता है, ठीक है ना। तो यहां पे जैसे सेक्शन मॉडुलस था, ऐसे ही आपको पोलर मॉडुलस, पोलर मॉडुलस आपसे पूछ सकता है। तो याद रखिए वो पोलर, जैसे इसको polar modulus moment of inertia को हम लोग कई बार आई पी से या जे से दिखाते हैं, जे से दिखाते हैं हम लोग जनरली, तो आपको ऐसे ही जेड पोलर पूछ सकता है। तो याद रखिए जेड पोलर क्या होता है। अब इसको डी बाई टू से डिवाइड करो आउटर रेडियस से, तो ये हो जाएगा pi D cube by sixteen. तो इसमें सबसे ज्यादा मिस्टेक सब लोग करते हैं कि आपको पोलर मॉडुलस पूछा है, लेकिन ज्यादातर बच्चे सेक्शन मॉडुलस को आंसर टिक कर देते हैं। तो वो आपको ध्यान रखना है, that is pi by sixteen D cube. बस डी बाई टू से डिवाइड किया, टू से सिक्सटीन कटा, डी से एक डी कम हो गया, ठीक है ना। तो याद रखिए सेक्शन मॉडुलस मतलब आई अपॉन वाई और पोलर मॉडुलस मतलब जे अपॉन वाई, ठीक है ना। ये आपको ध्यान रखना है, पोलर मॉडुलस मतलब जे अपॉन वाई मैक्स, ठीक है ना, और सेक्शन मॉडुलस मतलब आई अपॉन वाई मैक्स। ये सिंपल सा फंडा है। तो ये सारी वैल्यूज सर्कुलर के लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज ये सारी जो है वो ध्यान रखनी होती है, ठीक है ना। सेम ऐसे ही आप आउटर के लिए निकाल दोगे, बस फर्क क्या होगा, इन्हीं सब फॉर्मूले के आगे वन माइनस के की पावर फोर लगा दूं मैं, यहां से लेके इन्हीं सब फॉर्मूले के वन माइनस के की पावर फोर, वन माइनस के की पावर फोर, वन माइनस के की पावर फोर लगा दूं और डी को कैपिटल डी कर दूं, तो वो हो जाता है हॉलो सर्कुलर के लिए, समझ गए, हॉलो शाफ्ट के लिए, समझ गए ना। वन माइनस के की पावर फोर, ये कैपिटल डी लिख के वन माइनस के की पावर मतलब आउटर डाया, वन माइनस के की पावर फोर, वन माइनस के की पावर फोर, वन माइनस की पावर, पूरे फॉर्मूले। और के क्या है हमारा, inner dia upon outer dia, तो वो पूरा हॉलो के लिए हो जाएगा, जिसको मुझे लिखने की जरूरत नहीं है। क्लियर, इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है, ठीक है। अब इस चैप्टर का लास्ट कंसेप्ट मैं आपको बताया तो जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, वो होता है बीम ऑफ यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ। मतलब बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बार पेपर में आया है यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ। तो इसको भी शॉर्ट में समझ लेते हैं।
देखिए बेसिक सा फंडा है, कोई भी बीम में लेता हूं उसमें लोड लगाता हूं, ठीक है ना, तो बीम का क्रॉस सेक्शन एक जैसा ही लेता हूं पीछे तक, मतलब इसकी कोई विड्थ होगी बी और डेप्थ होगी डी, तो वो पीछे तक ऐसे ही ऐसी रहेगी। लेकिन जब मैंने डब्ल्यू लोड लगाया तो आपको पता है इसका बेंडिंग मोमेंट कैसा बनेगा। अगर मैं इस क्वेश्चन का बीएमडी बनाऊं तो बीएमडी कुछ ऐसा बनेगा कि यहाँ पे तो बेंडिंग मोमेंट जीरो होगा, यहाँ मैक्सिमम होगा, है ना, यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम होगा डब्ल्यू एल और यहाँ जीरो होगा। तो जब बेंडिंग मोमेंट यहाँ से यहाँ तक वेरी कर रहा है तो आपको पता है sigma B is equal to M Y by I है। तो जब ये वेरी करेगा तो फिर ये भी तो वेरी करेगा, और ये वेरी करेगा तो इसका मतलब यहाँ पे स्ट्रेंथ कुछ और चाहिए, यहाँ कुछ और चाहिए, यहाँ कुछ और चाहिए, यहाँ मैक्सिमम चाहिए। तो इसका मतलब तो ये हो गया ना, आपने तो क्रॉस सेक्शन एक ही बना दिया, मतलब आपका इसमें और इसमें तो कोई चेंज नहीं हो रहा है। तो फिर इसके हिसाब से ये जो वेरी कर रहा है उसके हिसाब से आपकी बीम की स्ट्रेंथ तो बराबर क्यों रखी हुई है? आपने तो एक ही क्रॉस सेक्शन बनाया, आपको क्रॉस सेक्शन भी वेरी करना पड़ेगा स्ट्रेंथ को चेंज, ताकि आई और वाई भी उसी हिसाब से बदलें। समझ आ रही बात? तो अगर आप चाहते हो बीम को यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ रखना तो you have to change the cross section accordingly. आपको बीम के बेंडिंग मोमेंट, जिस इस, भाई बेंडिंग मोमेंट क्या एक तरह का एक्शन है, तो आप बॉडी जो है अगर आप चाहते हो कि पूरी बॉडी सेम रिएक्शन दे, मतलब यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ, मतलब उसकी स्ट्रेंथ स्टार्टिंग के पॉइंट से भी लेके एंड पॉइंट तक सेम रहे, नहीं तो ऐसे में तो क्या होगा, एंड पॉइंट वीक पड़ रहा है ना, सपोर्ट जो है वो वीक पड़ रहा है क्योंकि उसमें मैक्सिमम लग रहा है, तो और आपने उतना ही साइज यहां दिया, उतना ही साइज यहां दिया है, तो इसलिए हम कहते हैं कि बीम ऑफ यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ मतलब कि शुरुआत से लेके एंड तक जो है वो बीम की स्ट्रेंथ सेम रहनी चाहिए, बीम की स्ट्रेंथ सेम रहनी चाहिए। तो उसके हिसाब से आप क्रॉस सेक्शन जहां कम स्ट्रेंथ चाहिए वहां उस हिसाब से क्रॉस सेक्शन रखो, जहां ज्यादा स्ट्रेंथ चाहिए वहां उस हिसाब से रखो। तो क्रॉस सेक्शन में चेंज लाके आप उसकी स्ट्रेंथ को भी चेंज करते रहो जैसी जैसी रिक्वायर्ड है। जहां मैक्सिमम स्ट्रेंथ चाहिए वहां मैक्सिमम रखो, जहां मिनिमम चाहिए वहां मिनिमम रखो। तो ये सिंपल सा फंडा है। तो बेसिक सा फंडा ये है कि इसकी वैल्यू को कांस्टेंट बनाए रखना, ठीक है ना। और आप चाहते हो ये कांस्टेंट रहे तो फिर इसका मतलब साफ है, आप चाहते हो ये कांस्टेंट रहे, इसका मतलब साफ है कि ये वेरी कर रहा है तो भैया ये वेरी करेगा, अगर ये कांस्टेंट रहेगा तो ये वेरी करेगा। लेकिन अगर आप चाहते हो ये कांस्टेंट रहे तो फिर बड़ा मैथमेटिक्स का सिंपल सा फंडा है ना, इसको बैलेंस करने के लिए इसको वेरी करना पड़ेगा, है ना। ये बढ़ रहा है तो ये भी बढ़ाओ, इसको वेरी करो, ये वेरी होगा, ये वेरी होगा इसके साथ साथ, तो ये मिला के कांस्टेंट रह सकते हैं, है ना। अगर रेशियो यहाँ पे वन इज टू टू रखा जाए तो अगर मैं वन को सिक्स भी, वन को सिक्स भी कर दूं तो इसको ट्वेल्व कर दूं, फिर भी रेशियो वन इज टू ही रहेगा, ये कांस्टेंट बना रहेगा, है ना। कल के दिन बेंडिंग मोमेंट आपका 24 हो जाता है तो मैं इसको 48 कर दूं, स्टिल रेशियो वन इज टू बना रहेगा। तो कहने की बात यह है कि बेंडिंग स्ट्रेस को कांस्टेंट बनाए रखना is called beam of uniform strength, ठीक है ना। सिग्मा बी को कांस्टेंट बनाए रखना is called beam of uniform strength by varying Z with M. समझ रहे हो? बिल्कुल शॉर्ट में लिखा मैंने, कोई फालतू की थ्योरी नहीं लिखी, कुछ नहीं लिखी। अगर आप समझ पाए तो डायरेक्ट समझ पाओगे इस बात को सीधा सीधा। तो इसके अंदर हम लोग दो केसेस जनरली करते हैं, तो अभी तक वो psu में ज्यादा उससे क्वेश्चन नहीं आए, लेकिन ईएस वगैरह में आ चुके हैं कि दो तरह के केस होते हैं, एक में हम विड्थ को वेरी कर सकते हैं और एक में डेप्थ को, और एक में दोनों। तो यहाँ पे सिंपली मैं क्या बोलूं कि two cases, first case varying width by keeping depth constant, ठीक है, मतलब विड्थ को वेरी करिए डेप्थ को कांस्टेंट रख के। तो मान लीजिए दिस इज योर बीम, ये आपकी बीम है, तो ये बीम साइड से है तो इसकी डेप्थ जो है वो डी है, लेकिन इसकी विड्थ जो है वो बी है। अब विड्थ आपको यहां से नहीं दिखाई देगी, विड्थ आपको दिखाई देगी इसकी टॉप व्यू से। तो अगर मैं इसका टॉप व्यू बना रहा हूं तो विड्थ वेरी करती हुई, ये मान लीजिए न्यूट्रल एक्सिस है, तो विड्थ जो है वो कंटिन्यूसली वेरी करती हुई होनी चाहिए। कैसे वेरी करती है तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, ये फॉर्मूला हम निकालते प्रूव करते हैं, लेकिन मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, याद रखिए। अगर मैं किसी S section at section X X मैं विड्थ देख रहा हूँ, तो विड्थ की इक्वेशन होती है B is equal to B into X by L. L जो है वो बीम की कंप्लीट लेंथ है और किसी एक्स जो है वो सेक्शनल लेंथ है जहां तक आप सेक्शन में देख रहे हैं। तो विड्थ जो है वो इस इक्वेशन से आपकी वेरी करती हुई नजर आती है, ठीक है। जो उसकी एक्चुअल विड्थ है वो बी है, क्रॉस सेक्शन बनाया तो हमें एक्चुअल विड्थ है वो बी है जो उसकी मैक्सिमम विड्थ है, ठीक है ना। तो बी जो है ये एक्स सेक्शन पे है, तो ये इसकी मैक्सिमम विड्थ है, ठीक है। This is the maximum width, this is the width at any section. किसी भी सेक्शन पे विड्थ निकालनी है तो आप मैक्सिमम विड्थ मतलब जितनी मैक्सिमम यहां होगी वो विड्थ पुट करें, इनटू एक्स जहां लेंथ पे आप निकाल रहे हो, जहां तक की विड्थ चेक करना चाह रहे हो वो पुट करो, और एल जो है वो लेंथ ऑफ द बीम होगी, एल जो है वो लेंथ ऑफ बीम होगी। बस अब आप कहीं की भी निकाल सकते हो आराम से लेंथ, ठीक है ना। मान लीजिए टोटल सिक्स, सिक्स एम एम है, आप चाहते हो टू एम एम में लेंथ कितनी होनी चाहिए, टू एम एम में विड्थ कितनी होनी चाहिए, तो बस सिक्स पुट किया एल की जगह पे, टू पुट किया एक्स की जगह पे, और मैक्सिमम विड्थ जो है वो पुट करी, आंसर आ जाएगा कि टू मीटर पे कितनी होनी चाहिए। बस ऐसे ही टू पे कितनी होनी चाहिए, थ्री पे कितनी, सिक्स पे कितनी, सिक्स पे मैक्सिमम। तो बस यहाँ पे यही है कि सिक्स पे तो है मैक्सिमम विड्थ, अब मैं टॉप व्यू दिखा रहा हूँ, और जहां पे जीरो है मतलब जीरो मतलब एक्स को जीरो कर लो तो यहाँ पे बिल्कुल जीरो विड्थ, कुछ इस तरह से। तो विड्थ जो है वो लीनियरली ऐसे वेरी करती हुई दिखाई देती है, लीनियर इक्वेशन, स्ट्रेट लाइन है, याद रखिए ये मैंने स्ट्रेट लाइन बनानी चाहिए।
क्योंकि x की पावर वन है ना, तो स्ट्रेट लाइन ही आएगी, बिल्कुल स्ट्रेट। तो इस तरह से वेरी करती है आपकी विड्थ। तो यहाँ पे है मैक्सिमम विड्थ बी, ठीक है ना, और किसी एक्स सेक्शन पे है, एक्स सेक्शन पे है विड्थ बी एक्स। अब ये विड्थ आप बढ़ा सकते हो, तो आप निकाल सकते हो हर सेक्शन पे एक्स की वैल्यू पुट करते जाओ, अलग अलग विड्थ आ जाएगी पीछे तक की। पीछे तो मैक्सिमम बी है ही, ये टोटल लेंथ एल है, ठीक है। तो याद रखिए this is the top view, ठीक है। ये मैंने थोड़ा अच्छे से और समझा दिया, तो जब कभी प्रूफ हम लोग देखेंगे किसी फुल कोर्स में आप लोग देखेंगे तो तब इस चीज़ को मैं प्रूफ भी करूंगा ये कैसे लिखा हमने, क्वेश्चन बहुत सिंपल है, ठीक है। तो दिस इज द रिलेशन, ठीक है, समझ आई बात। ऐसे ही सेकंड रिलेशन क्या होता है, और सिंपल से रिलेशन है, ऐसा कोई यूनिक है, मैं तो सरप्राइज बोल रहा हूँ, ऐसी मतलब कि बहुत पीछे है इसके कुछ नहीं, एक लाइन का फॉर्मूला है। Varying, varying depth keeping width constant. अगर मैं विड्थ को कांस्टेंट रखूं अब और डेप्थ को वेरी करूं, अब मैं पहले टॉप व्यू बनाऊंगा, टॉप व्यू। तो टॉप व्यू में मतलब विड्थ को मैं कांस्टेंट दिखाऊंगा, तो विड्थ तो मेरी बी है, मान लीजिए विड्थ मेरी बी है, लेकिन अब मैं साइड व्यू देखूं तो साइड व्यू में ये लेंथ मेरी एल ही है, कोई मेरा एक्स सेक्शन ही है अभी भी, उस एक्स सेक्शन पे मैं डेप्थ को देखूंगा, डेप्थ कितनी है, तो वो डेप्थ क्या होगी। अब ये साइड व्यू में आपको डेप्थ दिखाई देगी, है ना भाई, बीम है, बीम के साइड व्यू में आपको डेप्थ दिखाई देगी, जो पहला वाला केस है ये वाले व्यू में आपको डेप्थ दिखाई देगी। तो अब इसमें अगर मैं बोलूं कि डेप्थ किस तरह से वेरी करेगी, ठीक है, तो यहाँ पे भी सिंपल रिलेशन आप याद रखिए, d x is equals to d under root x by L, बस इतना ध्यान रखिएगा। अंडर रूट, वहां अंडर रूट नहीं था, यहाँ अंडर रूट आ जाता है। यहाँ पे मेन वही है, depth at X section, maximum depth at support, है ना, और एल आपकी लेंथ ऑफ बीम, और एक्स वही है जहां डिस्टेंस तक आप डेप्थ निकाल रहे हो। तो यहाँ पे भी अगर आप देखते हो, अभी देखो ये एक्स की पावर में आ गया, पावर आ गया तो मतलब इक्वेशन यहाँ से डेप्थ जो होगी वो वेरी करती हुई लीनियर तो नहीं होगी, अब क्या होगी, अब कर्व में होगी। अब ये पावर में चले गया तो अब ये होगी कर्व में, और आएगा आपका डेप्थ किस तरह से, तो कुछ इस तरह से। ये मान लीजिए आपकी डेप्थ है, तो डेप्थ कुछ इस तरह से कर्व में वेरी करती हुई आएगी, ठीक है। जब x जीरो है तो डेप्थ जीरो, और यहाँ है तो मैक्सिमम डी, है ना, जीरो पे जीरो और डी एक्स पे एल पे, एल लेंथ पे, एल लेंथ पे पूरी डी, ठीक है, जीरो पे जीरो, एल लेंथ पे पूरी डी, समझ गए। और ये किसी एक्स सेक्शन पे हमने डी एक्स निकाली, तो इस तरह से डेप्थ वेरी करती है। तो ये रिलेशंस पे अभी ज़्यादा क्वेश्चंस आए हुए नहीं हैं पेपर में, लेकिन इन फ्यूचर जो है वो आ सकते हैं। अभी तो ज़्यादा सिर्फ यही पूछा गया है कि बीम ऑफ यूनिफॉर्म स्ट्रेंथ मतलब क्या। अब थर्ड केस होता है, इन दोनों को कंबाइन कर दो तो इन दोनों फॉर्मूले से आप बना लोगे, ठीक है ना, थर्ड केस जिसपे पूरी बीम आपको वैसी दिखाई देगी। क्लियर है। अब ऐसे में क्या है, ऐसे में अच्छी बात ये रहती है कि bending moment diagram, bending moment strength जो है वो, जो बेंडिंग स्ट्रेंथ है वो आपकी ओवरऑल बीम में बराबर रहती है। तो उस बेंडिंग स्ट्रेंथ को कांस्टेंट रखने के लिए हम लोग ये सारा खेल करते हैं। तो that's all about pure bending. तो प्योर बेंडिंग में इन सभी कंसेप्टों की जरूरत थी, तो ये सभी कंसेप्ट आपको मैंने बता दिए। एक छोटी सी चीज मेरे दिमाग में अभी अभी आई है कि ये भी चीज याद रखिएगा, M by I is equal to sigma B by Y is equal to E by R हम लोग रखते हैं। तो इसमें कभी-कभी हम इस वाले रेशियो को लेते नहीं है, लेकिन कभी-कभी इससे भी एक क्वेश्चन बन जाता है कि M by R is equal to E I, ठीक है ना, M by R is equal to E I. देखिए मोमेंट के लगने पे रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना बढ़ता है, मतलब जो कर्व है वो बेंड कितना होता है, तो ये एक तरह से किस चीज पे डिपेंड करेगा, बीम की फ्लेक्सिबिलिटी वाली बात है। तो इसीलिए that E I is called flexural rigidity, flexural rigidity, ये भी आपसे क्वेश्चन सिंपल सा पूछा जाता है। क्लियर है, that is called flexural rigidity. Clear है बच्चों। तो यहाँ आज आपका, आज आपको सारे STRENGTH OF MATERIALS के SOM के लेक्चर आपके खत्म हो जाएंगे, उसके बाद हम टोम को स्टार्ट करेंगे रिवाइज करना। तो thank you very much guys, enjoy your lecture. और प्लीज लास्ट फिर बोलना भूल गया मैं, प्लीज क्या करें, लाइक जब भी व्यू करें लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें, कहीं भी करें नो मैटर, लेकिन अच्छा लगे लाइक जरूर करें, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। मैं बोलूँगा वो एक अलग ही सक्सेस होगी उस दिन जिस दिन हम बोलें कि जितने व्यू हैं उतने लाइक हैं। चलो उतने ना बोलें, हर एक को पसंद नहीं आ सकता, लेकिन एटलीस्ट मोर देन 50% जितने व्यू हैं मोर देन 50% लाइक हैं, 1000 व्यू हैं तो एटलीस्ट 500 प्लस लाइक्स हों, तब हम कहेंगे कि हम सही तरह से काम कर रहे हैं, ठीक है ना। क्लियर है बच्चों? बाकी आप कमेंट वमेंट सब करेंगे ही, जो भी इश्यू होगा इसके आगे चाहिए। चलिए, थैंक यू वेरी मच।